हलो दोस्तों फिर से स्वागत एक नए वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाला बहुत लोगों का कमेंट आया हुआ है और मेरे वाटसप गुरूप में भी बहुत लोगों को और प्रसनली बहुत लोगों का जो मेरे पास जो एक कॉमन जो की सवाल होता है जिसके उपर मैं आज के उपर वीडियो बनाने वला हूँ तो simply मैं बता देता हूँ क्या problem आती है ये broadcast होता क्या है बहुत लोगों को ये confusion होता है कि broadcast क्या होता है इसका क्या features है इसका क्या मतलब है तो guys आज के वीडियो में यही बात करने वला हूँ ब्रोड कास्ट होता क्या है और इसके क्या फायदे है guys broadcast होता ये है कि आप जैसे कि पहले एक एक बंदे को मार्क करके share करना होता था share करते था पांच लोगों से ज्यादा share नहीं होता है लेकिन broadcast के जड़ी अब unlimited लोगों को मतलब 200-500 लोगों को एक बार में send कर सकते हैं और ये कोई group नहीं होता है ये particular एक एक person के पास अगर इस group में जैसे माल लिजिए कि मैं broadcast एक बनाया जैसे कि माल लिजिए कि मैंने broadcast पे कुछ friends को जो कि मैंने add किया जो मेरे 6-7 देख सकते हैं 200 लोगों तक मैं add कर सकता हूं मैं 8 लोगों का cast बनाया ठीक है broadcast बनाया आठ लोगों का अब मैं यहां से कुछ भी लिखके भेजूंगा लोगों को तो एक एक जगा से उनके पास ये cast नहीं दिखाए देगा उनको ये वाला cast यहां पर दिख रहा है broadcast यह पला group type में वहां नहीं दिखेगा वहां पर particular में अगर मैं यहां से किसी को high लिखता हूं तो high वो simple एक बंदे को जाएगा मतलब एक एक करके जाएगा यह mark का जड़िया एक तरह से mark कर लिए हमने permanent group type में पर group नहीं बना तो यह होता है इसका features का काफी अच्छा फायदा है जिसके जड़िये आप किसी को भी good night, good morning और इन सब से related आप कर सकते है message तो मैं आपको बता देता हूं कि कौन-कौन सा जो कि मैंने already बना रखा है तो आप देख सकते हैं जो कि मेरे पास यह देख सकते हैं मैंने इसमें कुछ videos बगेरा भेजा था जो कि मैं पहले बहुत पहले आप देख सकते हैं यहाप डेट भी दिखा रहा होगा बहुत 7 जुलाई को भेजा था काफी टैम हो गया मैं बहुत ही कम group पे share करता हूं यह सब video तो गाइस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है 114 लोगों का मैंने जो बना रखा है कास्ट अगर मैं यहाँ पर किसी को लिखता हूं हाई तो वहाँ पर शिर्फ उनको ऐसा लगेगा कि प्रस्नली उनके साथ मैं चैट कर रहा हूं जी हाँ और प्रस्नली मुझे मैसेज करेंगे तो इसके अंदर नहीं मिलेगा आपको प्रस्नली आपको मैसेज आएगा और इसके अंदर भी बिल्कुल नहीं आएगा तो गाइस इसका यह फायदा होता है यह सिर्फ और सिर्फ भेजने के लिए काम आता है तो I hope कि आपको clear होगा किस तरीके से आप इसका फायदा उठा सकते हैं कास्ट बना करके एक बार में भेज सकते हैं पर अगर वो message करेंगे आपको तो particular एक एक करके आएगा ये सिर्फ जाने के लिए आपको ये कास्ट बनाएगा तो कैसा लगा है जानकारी प्लीस कमेंट में जरूर बताएगा मिलते निक्स वीडियो में एक नए टोपी के साथ तब तक के लिए